Hi guys and welcome back to my channel riq alice. Guys आज मैं बनाने जा रही हूँ bleach soap घर पर, जो कि Summers के लिए बेस्ट soap है और ये आपकी स्किन प्रॉब्लम्स को ख़त्म करेगा एंड आपकी स्किन को लाइटन ब्राइटन एंड ग्लोइंग बनाएगा। तो चलिए देख लेते हैं कि इस soap को हमें कैसे बनाना है। एंड मैंने जो भी इसमें इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं वो सारे नेचुरल ब्लीचिंग का काम करेंगे। तो इसमें मैं यूज़ कर रही हूँ पोटैटो का। तो और मुझे चाहिए इसमें लेमन, लेमन जूस का यूज़ करेंगे और टर्मरिक यूज़ करेंगे। अब एक मोल्ड ले लीजिए और जो आपका पोटैटो है उसको कद्दूकस करके उसका इस टाइप से जूस निकाल लीजिए, जैसे मैं निकाल रही हूँ। पोटैटो जूस हमारी स्किन को सनबर्न से बचाएगा गर्मियों में और ये ब्लैक स्पॉट्स को ख़त्म करेगा हमारी स्किन से। आलू में vitamin C, vitamin B complex, iron, calcium, manganese और फास्फोरस काफ़ी मात्रा में पाए जाते हैं, जो कि चेहरे से दाग धब्बों को दूर करता है। और अगर आपकी स्किन में पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है तो ये उसको भी दूर करेगा। अब आपको इस टाइप से जूस निकाल लेना है इसका। तो इसमें मैंने करीबन फोर टीस्पून के करीब पोटैटो जूस लिया है और मैं इसमें ऐड करूँगी लेमन जूस। तो इसमें मैंने थ्री टीस्पून के करीब लेमन जूस ऐड किया है। लेमन जूस हमारी स्किन से झाइयाँ झुर्रियाँ कम करता है और सनटैन को भी ख़त्म करता है और ये हमारी स्किन से काले दाग धब्बे, एजिंग और चकत्तों की समस्या को भी ठीक करता है। लेमन जूस में साइट्रिक एसिड होता है जो कि हमारी स्किन को पिगमेंटेशन फ्री एंड ग्लोइंग बनाने में हेल्प करता है। And lemon juice and potato juice को आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद मैं अपना लास्ट इंग्रेडिएंट डालूंगी जो कि है टर्मरिक यानी कि हल्दी। एंड आपकी स्किन ऑयली हो या ड्राई, ये सारे मौसम में आपके काम में आती है। एंड गाइस हम सभी की स्किन टाइप अलग होती है और सभी की स्किन टाइप पर कोई भी प्रोडक्ट सूट नहीं कर पाता है, सबको अलग-अलग प्रोडक्ट की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन हल्दी एक ऐसी चीज़ है जो कि सभी के ऊपर ज़्यादातर सूट कर जाती है। तो हाफ़ टी स्पून हल्दी ऐड करने के बाद आपको इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद मैं इसमें soap बेस ऐड कर रही हूँ और मैंने इसमें soap बेस अगर आप लिक्विड फॉर्म में समझेंगे तो मैंने कम से कम इसमें फाइव टेबल स्पून के करीब soap बेस ऐड किया है। उसके बाद मैं इसको मेल्ट कर लूँगी और जब तक मैं अपने जो मोल्ड है उसमें थोड़ा सा ऑयल लगा ले रही हूँ, जिससे कि जो हम soap निकालेंगे बाद में तो आसानी से निकल जाए। Summers में यूज़ कीजिए और मुझे कमेंट में आकर बताइए कि आपको ये soap कैसा लगा। अब देखिए मैं इसको अपने कंटेनर में डाल ले रही हूँ मोल्ड में और उसके बाद मैं इसको 20 मिनट तक के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। और भी मैंने काफ़ी सारे soap के ऊपर वीडियोस बनाए हैं, अगर आप उन सभी को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया है, आप वहां से चेक कर लीजिएगा या फिर आई बटन में भी चेक कर सकते हैं।
गाइज़ ये प्योर हर्बल soap है जो कि आपकी स्किन में कोई भी नुकसान नहीं करेगा, बल्कि आपकी स्किन को वाइट करेगा और वो भी नेचुरल तरीके से। अब देख सकते हैं हमारा soap बनकर रेडी है। मैं इसको मोल्ड में से निकाल लेती हूँ। इसको यूज़ कैसे करना है, जैसे आप अपना फेस soap यूज़ करते हैं आपको उसकी जगह इसको यूज़ करना है बस। एंड इसको आप काफ़ी दिन तक स्टोर कर कर रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कुछ ख़राब नहीं होगा, ये काफ़ी दिन तक अच्छा चलता रहेगा। तो गाइज़ ये था मेरा आज का video. अगर पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और अगर कोई भी बात पूछनी हो Instagram पर आ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, जब तक के लिए bye bye and take care.